नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। और इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं बहुत ही एक ख़ास पत्थर के बारे में जिसे हर कोई पहनना चाहता है और पहनने से डरता भी है, और वो स्टोन है नीलम। लाइट कलर का भी होता है, अलग-अलग कलर्स के होते हैं। अलग-अलग कलर मतलब ब्लू कलर में ही, जैसे ये आप देख रहे हैं, इस नीलम को आप देख रहे हैं, तो अलग-अलग शेड्स में होते हैं। इसके लाइट शेड्स भी होते हैं, अलग-अलग कंट्री के भी होते हैं, जैसे कि बर्मा हो, सिलोन हो, हमारा कश्मीर हो, अफ्रीकन कंट्री में हो। तो हम इसी नीलम के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा केमिकल वाली चीज़ें बता दूं कि नीलम एक रत्न श्रेणी का खनिज है और यह एल्यूमिनियम भस्म है एक तरह से। एल्यूमिनियम भस्म मतलब एक तरह का ऑक्साइड है। जब यह लाल के सिवाय अनवर्ण का होता है। नीलम प्रकृति में भी मिलता है एवं कृत्रिम भी बनाया जाता है। तो अपनी उल्लेखनीय सख्तता के कारण कई अनुप्रयोगों में प्रयुक्त होता है, जैसे कि अधोरक्त दृष्टि संबंधी उपकरण, घड़ू के क्रिस्टल। तो प्राकृतिक नीलम जो होता है वो नीला नीलम होता है। सुंदर वर्ण के भी नीलम होते हैं, वर्ण बदलने वाला भी नीलम होता है। जैसे वर्ण बदलता नीलम बाहरी प्रकाश में नीला दिखता है, बल्ब की प्रकाश में पर्पल दिखेगा, यह दिन के प्रकाश में गुलाबी रंग का दिखेगा और प्रतिदीप्त प्रकाश में हरितिमा के संग दिखाई देता है। तो ये अलग तरह का नीलम है। फिर सितारा नीलम होता है, कृत्रिम नीलम नॉर्मल लोग बनाते हैं जिसे पहनने से कोई लाभ वगैरह नहीं होगा। तो अब हम धार्मिक स्तर पे आते हैं, ज्योतिषीय स्तर पे आते हैं। देखिए, ज्योतिष शास्त्र में जब किसी की कुंडली में कोई ग्रह प्रतिकूल प्रभाव दिखाता है तो उस व्यक्ति के जीवन में उस तरह की परेशानियां होने लगती है, जैसे कि बीमारी, धन हानि, मानसिक अशांति, असफलता और पारिवारिक कलह। ज्योतिष में ग्रहों के नकारात्मक प्रभाव को कम करने और उसको अपने पक्ष में करने के लिए कई रत्नों को धारण करने की सलाह दी जाती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नीलम रत्न का संबंध शनि से होता है। ये नीलम है, आपको SHIVAAGO डॉट कॉम पे अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा, जो नेचुरल होगा, कम से कम कृत्रिम तो नहीं होगा, नेचुरल ही होगा हमेशा। और आप जिस क्वालिटी का लेना चाहेंगे आप ले सकते हैं। लैब सर्टिफाइड भी रहेगा। कभी-कभी हम दो-दो लैब से सर्टिफाई करते हैं एक ही चीज़ को, जैसे, जैसे कि ये नीलम है, तो इस नीलम को हमने बॉम्बे में भी टेस्ट करवाया है, दूसरी जगह से भी टेस्ट करवा लेते हैं। तो उसमें क्या जो जेन्युइनिटी होती है वो मतलब रिलायबल होता है हमारे लिए भी, क्योंकि हम अपने लिए करवाते हैं कि भाई हम कंफर्म है कि हम जो चीज़ें दे रहे हैं वो कॉन्फिडेंटली ओरिजिनल है।
तो सभी ग्रहों का एक रत्न होता है। शनि ग्रह का रत्न नीलम है, जिसे अंग्रेजी में Blue Sapphire कहते हैं। ज्योतिष विज्ञान में इसे कुरुंदम समूह का रत्न कहते हैं, कुरुंदम। और इस समूह में लाल रत्न को मानिक तथा दूसरे सभी रत्न को नीलम कहते हैं। इसलिए नीलम सफेद, हरे, बैंगनी, नीले आदि रंगों में भी प्राप्त होता है। रत्नों में सबसे अच्छा Blue Sapphire नीले रंग का ही होता है, जिसका रंग आसमानी, गहरा नीला, चमकीला चमकीला नीला भी होता है। इसके अपने गुण होते हैं, तो अपना जो गुण होता है वो भी हम आपको बताएंगे। ज्योतिष के मुताबिक कन्या, मिथुन, वृश्चिक राशि को रत्न जरूर पहनना चाहिए, पर फिर भी मैं हमेशा कहूँगा, और एक्चुअली मुझे पहले ही कह देना चाहिए था कि कोई भी रत्न पहने, चाहे वो नीलम हो या कोई भी रत्न हो, जब तक प्रॉपर ज्योतिष आपको सलाह नहीं दे पहनने के लिए तब तक आप ना पहने। जन्म कुंडली जब तक आपका ना देखें, हॉरोस्कोप जब तक ना देखें, तब तक आप खुद अपनी मर्जी से रत्न नहीं पहने। हाथों की रेखाएं देख के करेक्ट कैलकुलेशन जो होता है कि भाई अभी रत्न पहनना चाहिए, अभी नीलम पहनना चाहिए, नहीं पहनना चाहिए, वो अमूमन मतलब बड़ा ही विख्यात पामिस्ट्री जो जिन्होंने पढ़ी है उनसे आप दिखा के कर लें तो अलग बात है। तो जनरली जब तक कुंडली नहीं देखे नहीं पहनना चाहिए। शनि का रत्न नीलम है, जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ, और ये काफ़ी चमत्कारी होता है। नीलम के विषय में यह माना जाता है कि इसमें बनाने और बिगाड़ने दोनों तरह की शक्ति होती है इस रत्न के अंदर। आप इसे यूँ भी कह सकते हैं कि जिसे रास आ जाए तो उसे राजा बना सकता है, और अगर ये किसी को अशुभ प्रभाव देने लगे तो राजा को रंग बनाने में इसे देर नहीं लगती है। और इसकी कीमत भी अधिक होती है, कोई नॉर्मल कीमत में तो मतलब मिलता नहीं, सस्ती तो होती नहीं है। हालांकि सस्ते में देखने जाएं तो फिर तो तीस रुपये पर कैरेट से लेके आपको ये पचास हज़ार लाख रुपए पर कैरेट तक मिलेगा। तो अब हम इसके गुण पे आते हैं। देखिए, अगर आप नीलम धारण करते हैं तो इसका प्रभाव तेज़ी से दिखता है। तो ऐसे में अगर यह रत्न आपके लिए सकारात्मक फल देने वाला नहीं है तो आंखों में आपको तकलीफ महसूस होने लगेगी, हंड्रेड परसेंट तकलीफ होगी। दूसरा पे आते हैं, नीलम शनि का रत्न है और अपना असर तीव्रता से दिखाता है। तो नीलम कभी भी बिना ज्योतिष सलाह के कभी ना पहने, मैं ये बार बार कह रहा हूँ, तो ज़रूरी है ध्यान देने की बात। तो नीलम रत्न को पहनने के लिए कुंडली कुंडली में निम्न योग होने चाहिए जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे कि मेष, वृषभ, तुला और वृश्चिक लग्न वाले अगर नीलम को धारण करते हैं तो उनका भाग्योदय होता है, पर ज्योतिष से पूछकर। चौथे, पांचवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में शनि हो तो नीलम जरूर पहनना चाहिए।
शनि छठे और आठवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो या स्वयं ही छठे आठवें भाव में हो तो भी नीलम धारण कर सकते हैं। शनि मकर और कुंभ राशि का स्वामी है। इनमें से दोनों राशियां अगर शुभ भाव में बैठी हों तो नीलम धारण करना चाहिए, लेकिन अगर दोनों में से कोई भी राशि अशुभ भाव में हो तो नीलम नहीं पहनना चाहिए। शनि की साढ़े साती में नीलम धारण करना लाभदायक होता है। मैं बहुत कॉमन चीज़ें बात कर रहा हूँ, पर जो ज्योतिष जो आप बोलेंगे आपको उनको ही फॉलो करना है। हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि SHIVAAGO डॉट कॉम पे आपको ओरिजिनल, ऑथेंटिक, सर्टिफाइड और अभिमंत्रित होकर भी मिलेगा। शनि की दशा, अंतर्दशा में भी नीलम धारण करना लाभदायक होता है। शनि के सूर्य से युति हो, वह सूर्य की राशि में हो या उससे दृष्ट हो तो भी नीलम पहनना चाहिए। कुंडली में शनि मेष राशि में स्थित हो तो भी आप नीलम पहन सकते हैं। कुंडली में शनि वक्री, अस्तगत या दुर्बल अथवा नीच का हो तो भी आप नीलम धारण कर सकते हैं। जिसकी कुंडली में शनि प्रमुख हो और प्रमुख स्थान में हो वो भी धारण कर सकते हैं। क्रूर काम करने वालों के लिए नीलम हमेशा उपयोगी होता है। अगर नीलम आपके प्रतिकूल हो तो इसे धारण करने के बाद आपके साथ कोई घटना हो सकती है, दुर्घटना हो सकती है या आपको बड़ी चोट भी लग सकती है। नीलम रत्न धारण करना आपके लिए शुभ ना हो तो इसका नकारात्मक प्रभाव आपकी आर्थिक स्थिति पर भी देखा जा सकता है, यानी कि आपके पैसों का नुकसान होने लगता है। जिस व्यक्ति के लिए नीलम धारण करना अनुकूल नहीं होता उन्हें इसे पहनने के बाद बुरे और डरावने सपने भी आ सकते हैं, जो इस बात का संकेत होते हैं कि आपके लिए रत्न शुभ नहीं है। जिन लोगों के लिए नीलम रत्न पहनना शुभ और अनुकूल होता है उनके सालों के अटके अधूरे काम पूरे होने लगते हैं या पहले किए गए कामों का पॉजिटिव असर जीवन पर दिखने लगता है। जिन लोग के लिए नीलम धारण करना शुभ होता है उन्हें इसे पहनने के कुछ दिनों के बाद ही लंबे समय से चली आ रही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां धीरे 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 दूर होने लगती है, छुटकारा मिलने लगता है। जिनके लिए नीलम शुभ होता है उन्हें नीलम धारण करने के बाद आर्थिक लाभ मिलने लगता है। नौकरी और बिजनेस में ऑटोमेटिक उन्नति होनी शुरू हो जाती है। तो नीलम के शुभ संकेत होते हैं। नीलम धारण करने के बाद आपकी दुर्घटनाएं टल जाना या नुकसान होते होते परिस्थिति संभल जाना इस बात का संकेत है कि आपके लिए ये रत्न शुभ है। तो भाई नीलम को कैसे और कब पहनेंगे आप, कब असर करता है, कब असर नहीं करता है, तो कुछ सावधानियां आपको बरतनी चाहिए। नीलम धारण करने के पश्चात प्रत्येक शनिवार और शनि नक्षत्रों में अन्नदान जरूर करना चाहिए। शनिवार के दिन मांस, मदिरा, तामसिक भोजन हटा दीजिए, दूर रखिए, त्याग कीजिए। विकलांग लोगों के प्रति आप सेवा भाव रखें। घर के वृद्ध लोगों के प्रति आदरपूर्ण व्यवहार रखें। प्रत्येक माह में शुक्ल पक्ष के दूसरे शनिवार को रत्न को दूध, घी, गंगाजल, तिल और मिश्री मिले जल से आप अभिमंत्रित कीजिए, अभिसिंचित कीजिए। मतलब आप उसको एनर्जाइज करेंगे, जितना एनर्जाइज करेंगे ना उतना ज़्यादा बेनिफिट रहेगा नीलम। रत्न का शमी का लकड़ी, रत्न का शमी की लकड़ी से 108 बार आप शनिदेव का मंत्र पढ़ें, अभिषेक कीजिए, दूध से अभिषेक कीजिए। इससे रत्न भी जागृत होता है और सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करता है। नीलम धारण करने के पश्चात किसी को झूठा आश्वासन नहीं दीजिए, झूठा दिलासा नहीं दीजिए, नहीं तो उसके फिर दुष्परिणाम भी आप ही को भुगतने पड़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, झूठ सच इन सबसे दूर रहिए। शनिदेव का डर जगत विख्यात है। शनि की वक्री दृष्टि से अच्छे भले लोग बर्बाद होते हैं। हालांकि कई बार ये डर निराधार साबित होता है, क्योंकि शनि वस्तुतः न्याय और धर्म के देवता हैं, वे केवल दुष्टों को दंड देते हैं। इसलिए दुष्टतापूर्ण कार्य और झूठ सच मत बोला कीजिए पहनने के बाद। पापियों, कामियों, व्यभिचारियों, भ्रष्ट आचार में संलग्न व्यक्तियों के लिए शनि महाकाल बन जाते हैं। यदि कुंडली में शनि शुभ भाव में विराजमान हो या फिर वृषभ या तुला का जातक हो, तब शनि कारक ग्रह बनकर अपनी दशा में बुरे के बजाय सामान्य अथवा अच्छा फल देते हैं। और कई बार वृष और तुला लग्न के जातक की कुंडली में शनि अस्त, वक्री, नीच, कम अंशी आदि होने के कारण शुभ फल देने में सक्षम नहीं होते हैं। इसलिए ऐसी अवस्था में शनि को मजबूत करने के लिए नीलम रत्न धारण करना श्रेयस्कर होता है। तो मेरे ख्याल से मैंने आपको नीलम के बारे में बहुत सारी चीज़ें बता दी हैं और आप उसे फॉलो कर सकते हैं। और नीलम कौन पहन सकता है, कौन नहीं पहन सकता है, इसके लिए हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।